Hello to all my dear students, my name is Sumit Rana. बच्चों आप सभी का हमारे sumit rana bsc classes में बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस क्लास में हम लोग ये पाँचवें सेमेस्टर का लेक्चर थर्ड लेकर के आए हैं आप लोगों के बीच में। इसमें हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, थर्ड एंड फोर्थ क्वेश्चन जो है उसको डिस्कस करेंगे। फिलहाल तो थर्ड क्वेश्चन को यहाँ पर डिस्कस करेंगे, तो नेक्स्ट क्वेश्चन अगर हो सकता है तो हम डिस्कस करेंगे, अदरवाइज नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। तो सभी लोग ज्वाइन कर लीजिए बच्चों, सभी लोग ज्वाइन कर लीजिए। जी हाँ, जुड़ रहे हैं बच्चे। क्लास शेयर कर दीजिए बेटा, क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें। एप्लीकेशन लोड कर लें, अगर नहीं लोड किया लिंक दिया हुआ है कमेंट बॉक्स में, और कमेंट बॉक्स में मैंने टेलीग्राम का भी लिंक दे दिया है, तो अगर आपके फ़ोन में टेलीग्राम है तो आप उस पर क्लिक करके ज्वाइन कर जाइए। आज की जो क्लास है और इससे पहले जितनी भी क्लासेस चल चुकी हैं उन सभी का पीडीएफ फाइल आपको आपके अपने Telegram group sumit rana bsc classes से मिल जाएगा। ठीक है, तो क्लास समय से थोड़ा पहले हम आ गए हैं आप लोगों के बीच में, क्योंकि क्लास थोड़ी लंबी हो सकती है इसलिए थोड़ा जल्दी हम आ गए। ठीक, तो क्लास में ज्वाइन कर लीजिए सभी लोग फटाफट। और जो बिहार के हमारे बच्चे हैं उनकी भी क्लास यहाँ पर आ रही है, मैं रिकॉर्डेड फॉर्म में प्रीमियर लगा करके अपलोड कर दे रहा हूँ क्लास को। ठीक है, जो इंपॉर्टेंट हो सकती है, जो मैंने क्वेश्चन बताया इंपॉर्टेंट, वो आप लोगों को मिल रहे हैं। फर्स्ट सेमेस्टर के इंपॉर्टेंट जो लॉन्ग क्वेश्चन थे वो मैंने पढ़ा दिए सारे के सारे। एप्लीकेशन के ऊपर शॉर्ट क्वेश्चन नहीं बल्कि शॉर्ट क्वेश्चन से रिलेटेड आपको आंसर वहां पर मिल जाएगा, तो आप अपना ढूंढ को ढूंढ के पढ़ लीजिएगा उनको। ठीक है, जो भी हमारे पेड बैचेस में बच्चे जुड़े हुए हैं उनके लिए। आ, कुछ खास बातें आप लोगों को मैं शुरुआत में इसलिए बता देता हूँ कि क्लास के चलते समय मैं आप लोगों को बीच में ना डिस्टर्ब करूँ तो वो ज़्यादा बेहतर है। तो फटाफट ज्वाइन कर लीजिए क्लास को, ज्वाइन कर लीजिए। Kareena Bind good evening, Yamini Sharma ji okay, PK. कल क्लास मैंने नहीं लिया, कल आ, बहुत बड़ा दिन था है ना, तो इस वजह से बड़ा दिन कहने का मतलब ये है कि कल फाइनल था वर्ल्ड कप का और काफ़ी बुरा लगा, मैं तो <laughs> देख ही रहा था हर एक मोमेंट को। शुरुआत में तो बड़ा अच्छा, लास्ट में बीच में थोड़ा दिक्कत हुआ विकेट गिरने के बाद में। बॉलिंग में भी यही हुआ कि शुरुआत में बड़ा अच्छा और आखिर तक सब गड़बड़ हो गया। खैर कोई बात नहीं, आखिरी बार नहीं था, अभी कई बार आएगा फिर लड़ेंगे, कोई बात नहीं, उससे उभरिए। जो क्रिकेट लवर हैं सब लोग बाहर निकले उस चीज़ों से और अपनी शुरुआत करें, फिर से अच्छे से प्रिपरेशन करें, क्योंकि एग्ज़ाम सर पे हैं आप लोगों के।
ठीक है, बड़ा मोमेंट था आप लोगों के लिए, कोई बात नहीं, फिर से तैयारी करेंगे उसकी। खैर अभी हम लोगों के लिए सबसे बड़ा मोमेंट, उसके बाद जो सबसे बड़ा मोमेंट हमारा है वह है एग्जाम। तो एग्जाम की भी प्रिपरेशन साथ के साथ करते चलें। हाँ ठीक है, स्टार्ट करते हैं क्लास को, सभी लोग आ गए हैं। तो आज की जो क्लास में हमारा क्वेश्चन रहेगा बेटा वो रहेगा given accounts on anatomy and morphology of amphioxus. ये दूसरा क्वेश्चन है और तीसरे क्वेश्चन पे भी हम चर्चा कर लेंगे आज ही की क्लास में। तो क्वेश्चन नंबर सेकंड हमारा है कौन सा, गिवन अकाउंट ऑन एनाटॉमी, ठीक है, anatomy and morphology, morphology of किसकी, एम्फिऑक्सिस की। एम्फिऑक्सिस को बेटा हम लोग ब्रांकियोस्टोमा के नाम से भी जानते हैं, ठीक है, लेंसलेट्स भी इसको कहा जाता है, ब्रांकियोस्टोमा या लेंसलेट्स भी कहते हैं। अच्छा, क्वेश्चन अगर आया इस तरीके से तो आपको लिखने का तरीका मैंने बताया, ये सेक्शन ए बी सी का हो सकता है, फिलहाल ए का नहीं, बी और सी का हो सकता है। तो सी क्वेश्चन का अगर मान लो सेक्शन का है तो आपको सेक्शन सी डालना है, क्वेश्चन नंबर कौन सा है, दूसरा है, और उसका हमें क्या देना, आंसर। और एक हमको हेडिंग उठानी है यहाँ पर एम्फिऑक्सिस, तो यहाँ पर मेन हेडिंग आप बीच में डालिएगा सबसे बड़ी बड़ी एम्फिऑक्सिस, या आप डालिएगा ब्रांकियोस्टोमा। अच्छा, दो नंबर का जो क्वेश्चन यहाँ पर आप लोगों का बन सकता है, ठीक है, इसको लेंस लेंसेट या लेंसलेट के नाम से भी जानते हैं, लेंसेट या लेंसलेट के नाम से इसको जानते हैं, इस बात को याद रखिएगा। तो सिस्टमेटिक पोजीशन ये मैं आप लोगों को इसलिए, देखिए लिखने की रिक्वायरमेंट नहीं है आपको इस क्वेश्चन में, अगर लॉन्ग क्वेश्चन आया है तो आप लिख भी सकते हैं, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, हजम हो जाएगा, एग्जामिनर देखेगा तो आधा नंबर दे सकता है आपको। लेकिन अगर स्पेशली सिर्फ यही पूछा जाए तो दो नंबर का क्वेश्चन है आपका, ठीक है। तो इसलिए मैं दोनों तरीके से आपको प्रिपेयर करा दे रहा हूँ, अगर एक आ रहा है तो आप इसको लिखते हैं। अब देखिए ये दूसरा पेपर हमारा है, उसकी हम तैयारी यहाँ पर करा रहे हैं बच्चों। पहला पेपर हमने आपके application Sumit Rana BSc classes पे पढ़ा रखा है, तो वहां से आप क्लास को कर लीजिए, ठीक है। यहाँ से जो दूसरा पेपर मैं नहीं पढ़ा पाया हूँ वहां पर, तो उसका इंपॉर्टेंट मैं यहाँ पढ़ाए दे रहा हूँ। तो जितने हमारे पेड बैचेस वाले बच्चे हैं वो लोग भी इसको अच्छे से अपनी तैयारी करें, क्योंकि एग्जाम आ गए हैं, दिसंबर में एग्जाम कहीं कहीं है, कहीं कहीं स्टार्ट भी हो जाएंगे इसी मंथ में। तो सिस्टमेटिक पोजीशन में सबसे पहले अपन लोगों को क्या पढ़ना है, इसका सॉरी फाइलम पढ़ना है। और फाइलम क्या है, कॉर्डेटा है, जी हाँ। ग्रुप क्रेनिया, ठीक है, ग्रुप कौन सा बेटा, क्रेनिया है। सब फाइलम की बात करें तो सिफेलोकॉर्डेटा है। क्लास की बात करें तो लेप्टोकॉर्डी है। फैमिली की बात करें तो ब्रांकियो स्टोमेटिडी है, और जीनस की बात करें तो ब्रांकियोस्टोमा है, ठीक। देखिए इस क्लास के बाद में ये जो हमारा क्लास चलेगा, ये जो क्वेश्चन चल रहा है, इस क्वेश्चन के बाद में हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा वो क्लास एवीज के जनरल सॉरी क्लासिफिकेशन के ऊपर रहेगा। ये मैंने तीसरा क्वेश्चन आपको बताना है, आज ही की क्लास में इसको निपटाने का प्रयास करेंगे फटाफट, जल्द से जल्द हम आपके सेकंड पेपर को कंप्लीट कराने का कोशिश कर रहे हैं।
तो क्लासिफिकेशन सभी लोग अच्छे से पढ़ लीजिएगा, इस तरीके से आ सकता है तो आप इतना लिख दें पर्याप्त है। नेक्स्ट जो हमारा यहाँ पर मेन है वो क्या है, मॉर्फोलॉजी ऑफ एम्फिऑक्सिस। एनाटॉमी भी बात करेंगे लेकिन पहले मॉर्फोलॉजी के बारे में देख लेते हैं। बाह्य आकार की कैसी होती है एम्फिऑक्सिस की, ठीक है, उसके बारे में हम बात करेंगे, या ब्रांकियोस्टोमा भी आप कह सकते हैं, ब्रांकियोस्टोमा की। तो सबसे पहले हम शेप और साइज की बात करेंगे, इसका आकार और आकृति कैसी है। तो देखिए लिखा हुआ है साफ साफ, ब्रांकियोस्टोमा में बॉडी लगभग पांच से आठ सेंटीमीटर लंबी, लेटरल कंप्रेस्ड यानी लेटरल साइड पर कैसी होती है, कंप्रेस्ड होती है, और दोनों सिरों पर, दोनों एंड्स पर नुकीली तथा फिश लाइक होती है। मतलब पॉइंटेड, नुकीली, कोनिकल या पॉइंटेड, और फिश लाइक बोले तो मछली के समान होती है। इस आकार की बॉडी वाटर में श्रिंक करने व स्विमिंग करने के लिए एडेप्टेड होती है। और ऐसा आकार की जो बॉडी पाई जा रही है एम्फिऑक्सिस की या ब्रांकियोस्टोमा की, इसका मेन फंक्शन होता है वाटर में स्विमिंग करना और वाटर में श्रिंक कर जाना, ठीक है। मोस्ट स्पीसीज में बॉडी ट्रांसपेरेंट और पिंक कलर की होती है। मोस्ट ऑफ स्पीसीज जो यहाँ पर पाई जा रही है एम्फिऑक्सिस की या ब्रांकियोस्टोमा की, इनकी बॉडी कैसी होती है बेटा, ट्रांसपेरेंट होती है। ट्रांसपेरेंट कहने का मतलब क्या होता है, अपारदर सॉरी पारदर्शी। पारदर्शी मतलब आप किसी ऑर्गेनिज्म के अंदर बिना किसी माइक्रोस्कोप के या उसको बिना काटे झांक सकते हैं। यानी कि जैसे अगर आपको हमें देखना है, हम लोग देख रहे हैं तो हमें सिर्फ ऊपर ऊपर स्किन, हेयर, नेल्स ये सब दिखाई पड़ रहा है, राइट। लेकिन ऐसी बॉडी होती है अगर हमारी कि हमारे बॉडी के अंदर जो इंटरनल ऑर्गन है, लाइक स्केलेटन सिस्टम है, हार्ट है, सर्कुलेटरी सिस्टम पूरा बना हुआ है बेहतर, नर्वस सिस्टम पूरे तरीके से छाया हुआ है पूरे बॉडी में, मसल्स का पूरा स्ट्रक्चर हमारे बॉडी में है, एक्सक्रीटरी सिस्टम है, डाइजेस्टिव सिस्टम है, ये सबको दिखाई पड़ता है सिर्फ दूर से ही। तो ऐसी बॉडी को हम कहते हैं ट्रांसपेरेंट, ठीक है। अच्छा, तो इसकी बॉडी कैसी होती है, ट्रांसपेरेंट होती है, और कौन से कलर की होती है बेटा, पिंक कलर की, पिंकिश कलर की होती है ब्रांकियोस्टोमा या एम्फिऑक्सिस की बॉडी, इस बात को याद रखना, ठीक। नेक्स्ट जो यहाँ पर आप हेडिंग डालेंगे वो रहेगा डिवीजन ऑफ बॉडी। बॉडी में कितना डिवीजन हो सकता है, ठीक है। देखिए लिखा हुआ है ब्रांकियोस्टोमा की बॉडी में, ब्रांकियोस्टोमा की बॉडी में हेड का अभाव होता है, यानी कि हेड यहां पर नहीं पाया जाता, अभाव को इंग्लिश में कहते हैं एब्सेंट, ठीक। हेड नहीं पाया जाता है तथा इसकी एक्सटर्नल होल बॉडी ट्रंक व टेल में डिवाइड रहती है। तो एक्सटर्नली अब जब बाहर रूप से देखेंगे तो इसका जो पूरा बॉडी है वो धड़ के रूप में और टेल वाले पोर्शन में, यानी ट्रंक और टेल, ट्रंक और टेल मतलब मान लो ये है स्ट्रक्चर, तो यहां पर आप देखेंगे यहां से यहां तक का पूरा हम कह सकते हैं ट्रंक वाला रीजन है, और ये वाला रीजन पूरा क्या कहला रहा है, टेल कहला रहा है, कॉडल रीजन कहला रहा है, ठीक है। तो धड़ और पूंछ में क्या रहता है, विभाजित रहता है, ठीक। आगे देखिए लिखा हुआ है ट्रंक बॉडी का एंटीरियर भाग होता है, जो उसका धड़ वाला पोर्शन होता है, ये एंटीरियर पार्ट होता है, जिसके हेड के प्लेस पर रोस्ट्रम होता है। हेड की जगह पर क्या होता है बेटा? रोस्ट्रम पाया जा रहा है। ये देखिए हेड के स्थान पर क्या पाया जा रहा है? रोस्ट्रम पाया जा रहा है, लेकिन हेड क्या होता है? नहीं पाया जाता, एब्सेंट होता है। ठीक, जो एक लॉन्ग पॉइंटेड स्ट्रक्चर के रूप में होता है। ट्रंक वाले भाग के कंपैरिजन में टेल वाला भाग अत्यंत स्मॉल होता है। तो जो ट्रंक वाला भाग है, देखो ये ट्रंक जो धड़ वाला रीजन है, इसके कंपेयर में अगर आप टेल वाला रीजन देखें, ये इतना सा भाग कैसा है? छोटा सा है, थोड़ा सा भाग होता है। ठीक है, तो ट्रंक वाले भाग के कंपैरिजन में जो टेल वाला भाग होता है वो कैसा होता है बेटा? छोटा होता है। ठीक, आगे देखें सेकेंड, नेक्स्ट हमारा क्या हेडिंग रहेगा? नेक्स्ट हेडिंग रहेगा एपरेटस या aperture of body. Aperture of body, aperture मतलब छिद्र, बायोलॉजिकल फॉर्म में इसको हम लोग बोलते हैं छिद्र, अपर्चर। ठीक, छिद्र की बात कर रहे हैं। देखिए लिखा हुआ है ब्रांकियोस्टोमा की बॉडी में टोटल तीन अपर्चर पाए जाते हैं। टोटल कितने अपर्चर हैं यहां पर? तीन, याद रखना। ये अपर्चर माउथ, ठीक है, अट्रियोपोर और एनस, मैंने क्या नाम लिए? माउथ, अट्रियोपोर और एनस के रूप में होते हैं। बॉडी के वेंट्रल सरफेस पर रोस्ट्रम के पास एक ब्रॉड ओपनिंग के रूप में माउथ पाया जाता है। रोस्ट्रम के पास में देखो ये रोस्ट्रम है, इसके रोस्ट्रम के पास में एक ब्रॉड, ठीक है, ब्रॉड बड़ा सा स्ट्रक्चर पाया जा रहा है जिसको बक्कल, इसके चारों तरफ बक्कल सिराई पाई जा रही है। और ये वाला जो रीजन बनता है ये ओरल हुड बनता है। क्या बनता है? ओरल हुड। और यहीं पर क्या है बेटा? माउथ प्रेजेंट है। यहीं पर क्या है? माउथ वाला भाग पाया जा रहा है। ठीक है, आगे देखिए लिखा हुआ है इसके चारों ओर ओरल हुड अरेंज रहता है। इसके चारों ओर क्या रहता है? माउथ वाले पोर्शन के चारों ओर क्या रहता है बेटा? ओरल हुड अरेंज रहता है। ये देखो, ठीक है, ओरल हुड अरेंज रहता है। एट्रियोपोर एट्रियम कैविटी की ओपनिंग होती है। एट्रियोपोर क्या होता है? ये एट्रियोपोर एट्रियम कैविटी की क्या होती है? ओपनिंग होती है, जो वेंट्रल फिन्स के आधार के पास अरेंज होती है। ठीक है, वेंट्रल फिन के आधार के पास, जो वेंट्रल फिन है उसके आधार के पास में एट्रियोपोर कैविटी पाई जा रही है। तो ये वाला देखिए, ये वाला जो फिन पाया जा रहा है ये कौन सा है? वेंट्रल फिन। ये वाला डॉर्सल है, ये वेंट्रल है। ठीक, डॉर्सल वाले रीजन में देखो क्या पाया जा रहा है? नोटोकॉर्ड पाया जा रहा है। डॉर्सल वाले रीजन में क्या पाया जाता है बेटा? नोटोकॉर्ड। वेंट्रल वाले रीजन में फिन्स पाए जा रहे हैं और इसी फिन्स जहां पर फिनिश होता है वहीं पर एक और पोर पाया जाता है, इसको हम लोग अट्रियोपोर कहते हैं। टेल रीजन में कॉडल फिन्स के पास में एलिमेंट्री कैनाल की ओपनिंग एनस के रूप में होती है या अरेंज रहती है। तो टेल वाले रीजन में देखिए, ये टेल वाला रीजन है, कॉडल फिन ये पाया जा रहा है। ये वाला कौन सा फिन है बेटा? कॉडल फिन है। और यहां पर देखिए टेल के जस्ट पहले थोड़ा सा यहां पर एक ओपनिंग पाई जा रही है जिसको हम लोग क्या कहते हैं? एनस कहते हैं, गुदा द्वार कहते हैं। ठीक, अब हम बात करते हैं फिन एंड फोल्ड्स की। तो यहाँ पर जो फिन्स पाए जा रहे हैं और जो फोल्ड्स पाए जा रहे हैं इसके बॉडी में, वो किस आकार के, किस प्रकार के, उनको देख रहा है। देखिए लिखा हुआ है ब्रांकियोस्टोमा की बॉडी में तीन अनपेयर्ड फिन पाए जाते हैं। तीन अनपेयर्ड, पेयर्ड फॉर्म में नहीं होगा जैसे फिशेस में पेयर्ड फॉर्म में होता है, वैसा यहाँ पर फिन्स नहीं पाए जाते हैं, अनपेयर्ड फॉर्म में पाए जा रहे हैं। ठीक है, जो डॉर्सल फिन, वेंट्रल फिन और कॉडल फिन के रूप में होते हैं। किस किस रूप में होते हैं? डॉर्सल, वेंट्रल और कॉडल। देखो फिन्स पाए जा रहे हैं तीन फॉर्म में, तो ये तो एक कॉडल फिन हो गया। यहां पर देखो ये वाला जो रीजन है, यहां पर ये वाला, ये होता है डॉर्सल फिन, ये ऊपर सबसे पाया जा रहा है ना, ये ये क्या है बेटा? डॉर्सल फिन। और मैंने कौन सा फिन बताया आपको? वेंट्रल फिन। तो ये देखो ये नीचे की तरफ क्या पाया जा रहा है, ये वाला, ये वेंट्रल फिन है। ठीक है, वेंट्रल फिन। अब कुछ खास बातें हैं इसके अंदर, क्या है देखते हैं। देखिए लिखा हुआ है dorsal fin normally trunk region के बीच में अरेंज होता है। कहां अरेंज होता है? ट्रंक रीजन के बीच में। तो जो ट्रंक वाला रीजन है ये, इस रीजन के बिल्कुल बीचों बीच में आप देखिए ये पूरा डॉर्सल फिन पाया जा रहा है। ठीक, तथा बॉडी की होल लेंथ के बराबर होता है, पूरी लेंथ के बराबर होगा। कौन सा? Dorsal fin. Ventral fin anus व एट्रियोपोर के मध्य अरेंज रहता है तथा एनल फिन जो होता है, एनल फिन्स जो होता है, वेंट्रल फिन जो होता है वो एनस और किसके मध्य में? एनस और एट्रियोपोर। ये एनस यहां से लेकर के ये वाला देखो इतना पोर्शन, थोड़ा समझने का प्रयास करिएगा, मैं ग्रीन कलर का कर रहा हूं, दिख रहा होगा। ये वाला पोर्शन क्या कहला रहा है? वेंट्रल फिन कहला रहा है। फिर उसके बाद में क्या लिखा है? डॉर्सल तथा डॉर्सल फिन की तुलना में स्मॉल साइज का होता है। ठीक है, डॉर्सल फिन तथा वेंट्रल फिन में फिन रे बॉक्सेस अरेंज रहती हैं। तो डॉर्सल फिन और वेंट्रल फिन में आपको क्या देखने को मिलेगा? फिन रे बॉक्सेस। तो वेंट्रल फिन में जो फिन रे बॉक्सेस पाई जाएंगी उनको वेंट्रल फिन रे बॉक्सेस कहेंगे, और जो डॉर्सल फिन में पाई जाएगी उनको हम लोग डॉर्सल फिन रे बॉक्सेस कहते हैं। ठीक, जो कनेक्टिव टिश्यू द्वारा प्रोड्यूस होते हैं। और ये जो फिन रे बॉक्सेस होते हैं किससे बनते हैं बेटा? कनेक्टिव टिश्यू के द्वारा निर्मित होते हैं। आगे देखिए लिखा हुआ है टेल रीजन के चारों ओर एक स्मॉल साइज का कॉडल फिन अरेंज रहता है जिसके अंदर फिन रे बॉक्सेस एब्सेंट होते हैं। तो यहां पर देखिए टेल वाले रीजन में यहां से इतना आ, ये वाला ये पोर्शन यहां से इतना, ठीक, मैं इसको दूसरे कलर से कर दूं तब आपको अच्छे से समझ में आएगा। ये देखो ये थोड़ा सा डार्क वाला, ये वाला जो स्ट्रक्चर है ये एक्चुअल में क्या है, टेल वाले रीजन में जरा सा पोर्शन है और यहाँ पर आप देख रहे हैं कि फिन रे बॉक्सेस नहीं पाए जाते और उसी को हम लोग क्या बोलते हैं बेटा? कॉडल फिन कहते हैं। उनको क्या कहते हैं हम लोग? कॉडल फिन कहते हैं। ठीक, और इसमें फिन रे बॉक्सेस नहीं पाए जाते हैं। इतना समझ में आया सभी को? आगे देखिए लिखा हुआ है ब्रांकियोस्टोमा की वेंट्रल सरफेस पर ओरल हुड तथा एट्रियोपोर के मध्य अनेक मेम्ब्रेनस फोल्ड्स अरेंज रहते हैं जिन्हें जिन्हें मेटप्लूरल फोल्ड कहते हैं। जिन्हें हम लोग क्या कहते हैं बेटा? मेटप्लूरल फोल्ड।
तो यहाँ पर बहुत सारे क्या पाए जा रहे हैं बेटा, फोल्ड्स पाए जा रहे हैं, जिन्हें हम लोग मेटाप्लूरल, सॉरी मेटाप्लूरल फोल्ड कहते हैं। ये तो यहाँ पर देखिए इस वाले रीजन में ये जो फोल्ड है ना, अट्रियोपोर और यहाँ पर माउथ वाले रीजन से पीछे पीछे, ये देखो बहुत सारे फोल्ड यहाँ पर है। मैं इसको इरेज कर देता हूँ तो आप देखिए, ये देखो है ना, ये ये बहुत सारे फोल्ड यहाँ पर अरेंज है, ये ब्लैक कलर का आपको दिख रहा होगा लाइक। तो जो फोल्ड है इनको हम लोग मेटाप्लूरल फोल्ड के नाम से जानते हैं। किस नाम से? मेटा, इसको सही कर लीजिएगा, मेटाप्लूरल फोल्ड कहते हैं। यह स्ट्रक्चर ब्रांकियोस्टोमा को सैंड के भीतर गति करने में सहायता करता है। तो जो मेटाप्लूरल फोल्ड है ना, ये वाले फोल्ड्स, ये फोल्ड ब्रांकियोस्टोमा जब किसमें होता है, सैंड में होता है, सैंड पर्टिकुलर रेत में होता है, तो उसमें रेंगने में ये सहायता करता है, मूवमेंट करने में सहायता करते हैं ये फोल्ड्स, ठीक है। आगे देखिए लिखा हुआ ब्रांकियोस्टोमा की बॉडी और बॉडी वॉल अत्यंत कैसी होती है, थिन व ट्रांसपेरेंट होती है, पतली और ट्रांसपेरेंट होती है। बॉडी मसल्स के दोनों लेटरल साइड पर वी शेप्ड बैंड अरेंज रहते हैं, जिन्हें मायोटोम्स कहते हैं। जिन्हें क्या कहते हैं बेटा, मायोटोम्स कहते हैं। तो देखो पूरी बॉडी के ऊपर, ये देखो पूरी बॉडी के ऊपर क्या पाया जा रहा है, मायोटोम्स पाए जाते हैं, मायोटोम्स, या इसको हम लोग मायोमियर्स कहते हैं। मायोटोम्स क्या है, यहाँ हम इनको क्या कहते हैं बेटा, मायोमियर्स कहते हैं, ठीक है। और मायोमियर्स के बीच में आप देखेंगे ये जो सेप्टा लाइक स्ट्रक्चर, ये जो ये जो डिवीजन ब्लैक ब्लैक कलर का जो डार्क ब्लैक स्ट्रक्चर दिख रहा है ना, ये वाला देखो, ये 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 वाला, ठीक है, ये जो मैं ग्रीन करे दे रहा हूँ, ये इसको हम लोग बोलते हैं मायोकमेटा, मायोकमेटा या मायोसेप्टा, मायोकोमेटा या मायोसेप्टा इसको बोला जाता है, ठीक। आगे देखिए लिखा हुआ है ब्रांकियोस्टोमा की बॉडी में नॉर्मल 60 से बासठ मायोटोम्स क्या होते हैं, अरेंज रहते हैं। मायोटोम्स के नीचे गोनेड अरेंज रहते हैं। मायोटोम्स के नीचे क्या होते हैं, गोनेड्स होते हैं। ये देखो, ये मायोटोम्स के नीचे क्या पाया जा रहा है बेटा, ये गोनेड पाया जा रहा है। मैं इसको थोड़ा सा रेडिश कलर का कर रहा हूं तो आपको अच्छे से दिखाई पड़ेगा, ये वाला, ठीक है। ये ये जो स्ट्रक्चर आप देख रहे हैं बच्चों, ये स्ट्रक्चर क्या है, गोनेड कहला रहा है। और इन्हीं में क्या बनते हैं बेटा, गैमीट का फॉर्मेशन होता है। गोनेड्स में ही गैमीट बनते हैं, ये बात आपको पता है, ठीक है। ब्रांकियोस्टोमा की इंटरनल स्ट्रक्चर में नोटोकॉर्ड, नर्वस सिस्टम, सीलोम, ठीक है, व एट्रियम कैविटी आदि भाग भी पाए जाते हैं। तो उसमें नोटोकॉर्ड हो गया, ठीक, नोटोकॉर्ड हो गया, नर्वस सिस्टम हो गया, नर्व नर्वस सिस्टम यानी नर्व्स पाई जा रही हैं, सीलोम मतलब यहाँ पर कैविटी भी आपको देखने को मिल रही है और एट्रियम कैविटी भी आपको यहाँ पर देखने को मिल रही है। कुछ भाग भी इसके अंदर पाए जाते हैं। और ये रहा किसका, एम्फीऑक्सिस या।
ब्रांकियोस्टोमा का स्ट्रक्चर। ठीक, यहां तक समझ आया सभी को? ये बात समझ में आ गई ना? अब जब मार्फोलॉजी हमने देख ली ब्रांकियोस्टोमा की, क्योंकि हमारा लॉन्ग क्वेश्चन है, अब इसकी एनाटॉमी पे भी हम बात कर लेते हैं। भाई एनाटॉमी सर कैसी होगी, तो देख लो, हेडिंग डाल दो फटाफट, एनाटॉमी ऑफ एम्फीऑक्सिस या ब्रांकियोस्टोमा। सबसे पहला हम एनाटॉमी में क्या इसको लेंगे, डाइजेस्टिव सिस्टम। डिटेल में नहीं करना है, लेकिन डाइजेस्टिव सिस्टम के बारे में लिखना है। अगर कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम आ जाता है ब्रांकियोस्टोमा का लिखने का, तब आपको कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम एक लॉन्ग क्वेश्चन में लिखना पड़ेगा, जिसको मैंने पढ़ाया है, आपके ऐप के ऊपर पड़ी हुई है क्लास। खैर इधर आओ, पहला पॉइंट आपको लिखना है कि ब्रांकियोस्टोमा भी अन्य सिफेलोकॉर्डेट्स के सिमिलर सीलरी फीडर होता है। ये कैसा होता है बेटा? सीलरी फीडर होता है। इसके डाइजेस्टिव सिस्टम में एक वेल डेवलप्ड एलिमेंट्री कैनाल तथा एक डाइजेस्टिव ग्लैंड इंक्लूड होती है। तीसरी बात, ब्रांकियोस्टोमा की alimentary canal long tubular form में होती है, जिसका एंटीरियर भाग माउथ तथा लास्ट भाग एनस के रूप में होता है। तो एंटीरियर पार्ट कैसा होता है? <coughs> माउथ के रूप में, और आखिरी वाला भाग किस रूप में होता है बेटा? एनस के रूप में होता है। ठीक, यास्मीन, यास्मीन जी सर अच्छे से समझाइए जरा सा। बेटा मैं बहुत कोशिश कर रहा हूँ अच्छे से समझाना, आपके समझ में नहीं आ रहा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, आप वीडियो को दोबारा से रिपीट करके देख लीजिएगा तो सारी क्लास आपको समझ में आ जाएगी, क्योंकि मैंने थ्योरी और डायग्राम दोनों को एक साथ लेकर के चला हूँ। तो थ्योरी डायग्राम जब मैं साथ लेकर के चलता हूँ ना तो ज्यादा समझ में आता है। नहीं समझ में आया कोई बात नहीं बेटा, पैनिक ना हो, परेशान ना हो, ये वीडियो कहीं डिलीट नहीं होने वाली, जाने वाली नहीं है। आप दोबारा से इस क्लास को रिपीट करके फास्ट ट्रैक पे देख लेना यहीं से, ठीक है, समझ में आ जाएगा। चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट पॉइंट देखिए लिखा हुआ है, दोनों सिरों के बीच एलिमेंट्री कैनाल डिफरेंट भाग में डिवाइड रहती है। दोनों सिरों के बीच में जो एलिमेंट्री कैनाल है वो डिफरेंट पार्ट में डिवाइड रहती है। एलिमेंट्री कैनाल की ऑल इनर सरफेस पर सीलिएटा, सीलिएटेड होती है, यानी सीलिया पाए जाते हैं इनर भाग में। एलिमेंट्री कैनाल के इंटरनल मतलब माउथ से लेकर के एनस तक वाले रीजन में आपको बहुत जगह पर सीलिया देखने को मिलते हैं, इसीलिए तो ये सीलियरी फीडर कहलाता है। आगे देखिए लिखा हुआ है, ब्रांकियोस्टोमा की एलिमेंट्री कैनाल मुख्यतः माउथ, फेरिंग्स, इसोफेगस, इंटेस्टाइन आदि भागों में डिवाइड रहती है। तो ये तो बात हमने कर ली किसकी, डाइजेस्टिव सिस्टम की, ब्रांकियोस्टोमा की। अब हम बात करते हैं एक्सक्रीटरी सिस्टम की। थोड़ा थोड़ा पोर्शन लिखना है भाई, जो कहा गया हम वो काम कर रहे हैं, बहुत डिटेल में नहीं जाना है। एक्सक्रीटरी सिस्टम को बहुत ज्यादा आपको डिटेल में नहीं लिखना है, एक्सपेंड फॉर्म में नहीं लिखना है, थोड़ा सा लिखना है, क्योंकि लॉन्ग क्वेश्चन आपने लिखना है तो उसका स्ट्रक्चर तो आप बना ही चुके हैं, आधा काम हो गया, अब आधा काम ये कोई इतना पोर्शन कर देगा आपका।
तो पहला पॉइंट देखिए लिखा हुआ है, ब्रांकियोस्टोमा में सामान्यतः, ब्रांकियोस्टोमा में सामान्य कॉर्डेट के सिमिलर, ठीक है, नॉर्मल जो कॉर्डेट्स होते हैं उनके सिमिलर ही एक्सक्रीशन के लिए किडनी का अभाव होता है। तो जो नॉर्मल कॉर्डेट्स हैं, लाइक हम लोग हैं या हमारे जैसे अन्य आप लोग भी हैं, ठीक है, हमारे जैसे नहीं, मतलब हम सब ह्यूमन बींग्स हैं, ह्यूमन हो गए या अदर एनिमल्स हो गए, एनिमल्स में तो सारे एनिमल्स को आप रख सकते हैं जो कॉर्डेट की कैटेगरी में आते हैं, मतलब वर्टिब्रल कॉलम जिनमें पाई जाती है, तो उनके अंदर क्या पाई जाती है बेटा, किडनी पाई जाती है। तो किडनी के जैसा यहाँ पर एक्सक्रीशन नहीं हो रहा, लेकिन होता वैसे ही, बट क्या है कि किडनी नहीं है, वृक्क नहीं पाए जाते हैं। इनके एक्सक्रीटरी ऑर्गन में प्रोटोनेफ्रीडिया मेन स्ट्रक्चर होता है, ठीक है, जो फाइलम एनिलिडा के सदस्यों के समान पाए जाने वाले नेफ्रीडिया के सिमिलर होता है, ठीक है। तो फाइलम एनिलिडा के सदस्यों में जो पाए जाने वाला नेफ्रीडिया है उसके सिमिलर ये प्रोटोनेफ्रीडिया पाए जाते हैं। और ये प्रोटोनेफ्रीडिया कहाँ पाए जाते हैं बेटा, एम्फियोक्सिस में, ब्रांकियोस्टोमा, याद रखना। नेक्स्ट पॉइंट देखिए लिखा हुआ है, ब्रांकियोस्टोमा में एक्सक्रीशन के लिए प्रोटोनेफ्रीडिया के साइड में कुछ अन्य एक्सक्रीटरी ऑर्गन होते हैं, जिससे या जिसमें से जिसमें से ब्राउन फनल ब्राउन फनल पाया जाता है, ब्राउन फनल इंक्लूड होता है। यह एक्सक्रीटरी ऑर्गन फेरिंग्स के पोस्टीरियर एंड पर इसके लेटरल साइड पर अरेंज रहते हैं। तो फेरिंग्स का जो पोस्टीरियर एंड है और उसका जो लेटरल साइड है, फेरिंग्स वाले रीजन का जो पिछला भाग है उसके लेटरल साइड पर क्या होते हैं, ये एक्सक्रीटरी ऑर्गन प्रेजेंट होते हैं। कौन, प्रोटोनेफ्रीडिया प्रेजेंट होता है, इस बात को याद रखना, ठीक। तो प्रोटोनेफ्रीडिया बेटा क्या है, ये एक एक्सक्रीटरी ऑर्गन है। प्रोटोनेफ्रीडिया क्या है बेटा, ये एक एक्सक्रीटरी ऑर्गन है। और प्रोटोनेफ्रीडिया के ऊपर एक शॉर्ट नोट आ सकता है, मैंने शायद बताया होगा, इसमें नहीं बताया कोई बात नहीं, आप लिख लीजिए, एक शॉर्ट नोट इस पे आ सकता है प्रोटोनेफ्रीडिया पे, तो आप इसको पढ़ लीजिएगा। वो मैं शॉर्ट नोट नहीं पढ़ाऊंगा, सिर्फ लॉन्ग क्वेश्चन नहीं पढ़ाऊंगा। आगे नेक्स्ट जो हमारा सिस्टम रहेगा वो कौन सा है, circulatory system, digestive, excretory, circulatory, बस दो ही तीन लिख दो, बहुत है। ब्रांकियोस्टोमा में क्लोज्ड ब्लड वेस्कुलर सिस्टम पाया जाता है, बंद प्रकार का रुधिर परिसंचरण तंत्र पाया जाता है। ब्रांकियोस्टोमा में एक निश्चित हृदय की अनुपस्थित होती है, मतलब यहाँ पर एक डेफिनेट हार्ट नहीं प्रेजेंट होगा, ठीक है। इसमें पाई जाने वाली blood vessels extremely muscular and contractile होती हैं, बहुत ज्यादा अधिक मात्रा में कैसी होती है, मस्कुलर होती हैं और कॉन्ट्रैक्टाइल होती हैं, ठीक है, जिसमें ब्लड सर्कुलेशन में सहायता मिलती है, जिससे क्या होती है बेटा, इसके अंदर ब्लड का सर्कुलेशन होने में क्या होती है, सहायता मिलती है। नेक्स्ट पॉइंट देखिए लिखा हुआ है, ब्रांकियोस्टोमा के ब्लड वेस्कुलर सिस्टम में ब्लड वेसल्स आर्टरीज और इनकी ब्रांचेस द्वारा निर्मित एक सिस्टम के रूप में पाया जाता है। तो जो ब्रांकियोस्टोमा के अंदर ब्लड वेस्कुलर सिस्टम है ना, ये ब्लड वेसल्स, आर्टरीज और इन आर्टरीज के द्वारा जो ब्रांचेस बनती हैं उन सभी के कॉम्बिनेशन से क्या होता है, ये एक सिस्टम यहाँ पर डेवलप होता है, इसको सर्कुलेटरी सिस्टम कहते हैं। हाँ, अगर सर्कुलेटरी सिस्टम अलग से लिखने के लिए आ जाए तो आपको लिखना पड़ेगा, और ये मैंने पढ़ाया हुआ है एप्लीकेशन के ऊपर, इसका पूरा डिटेल, वीडियो डिटेल में मिल जाएगा। तो जो बच्चे हमारे यहाँ पर पेड बैचेस वाले जुड़े हुए हैं उनको दिक्कत नहीं होगी, और जो नहीं जुड़े हैं वो भी जुड़ सकते हैं, क्योंकि इस समय प्राइस एकदम मिनिमम कर दिया गया है, हाफ कर दिया गया है, कहने का मतलब ये है। चलिए, तो एक क्वेश्चन हमारा हो गया कंप्लीट, ठीक। अब हम दूसरे क्वेश्चन की तरफ रुख करते हैं। दूसरा क्वेश्चन हमारा कौन सा है? तो दूसरा क्वेश्चन हमारा है write a detail note on a classification of Aves. बहुत इंपॉर्टेंट है। एवीज टर्म आते ही दिमाग में बहुत ज्यादा कंफ्यूजन आ जाता है कि सर इसका हम क्लासिफिकेशन कैसे दें। तो एवीज को सबसे पहले तो आप समझ लो इसमें रखे कौन गए हैं, तो इसमें बर्ड्स को इंक्लूड किया गया है। किसको इंक्लूड किया गया बेटा? बर्ड्स यानी पक्षियों को इंक्लूड किया गया है, और उन पक्षियों के क्लासिफिकेशन के बारे में आपको पढ़ाना है, मतलब बताना है। तो कैसे बताएंगे? तो वही पुराना तरीका, सबसे पहले क्वेश्चन किस सेक्शन का उस सेक्शन को लिखेंगे, फिर क्वेश्चन नंबर डालेंगे और फिर हमें डाल देना क्लासिफिकेशन ऑफ एवीज। आपकी हेडिंग देखो यहीं पर मिल गई, तो मेन हेडिंग तो आपको आपके क्वेश्चन से ही मिल जाती है, ठीक। अब जो क्लासिफिकेशन ऑफ एवीज है इसको पढ़ने के लिए हम आगे चलते हैं। चलो भाई, सॉरी हम ही चले गए, आगे चलो। ये रहा क्लासिफिकेशन ऑफ एवीज, ठीक। अब क्लासिफिकेशन ऑफ एवीज क्या कह रहा है उसको पढ़ लेते हैं। तो पूरा डिटेल में हमने यहाँ पर ये पढ़ाया हुआ है, इसका पीडीएफ बेटा आपको आपके अपनी जो ना टेलीग्राम पर मिल जाएगा, तो वहां से जाकर के लोड कर लेना, पीडीएफ इसका मिल जाएगा, या वहां आप जाएंगे तो आपको मिल ही जाएगा, तो वो पढ़ लीजिएगा आराम से, ठीक। मैं अपने आप को थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ जिससे मेरे पीछे जो बातें लिखी हुई हैं वो आप तक थोड़ा सा अच्छे से डिस्ट्रीब्यूट हो पाए। ये हो गए सुमित सर छोटे, छोटे मतलब साइज में, वैसे तो सर बड़े हैं आप सभी से। चलो <laughs> आते हैं, तो हम बात करते हैं किसकी, classification of classification of class Aves, ठीक। देखिए लिखा हुआ है किसी अदर वर्टिब्रेट्स एनिमल ग्रुप की अपेक्षा बर्ड्स का कम डाइवर्सिटी को शो करते हैं। जो बर्ड्स होते हैं ये कम डाइवर्सिटी, डाइवर्सिटी कहने का मतलब होता है विविधता। कुछ अन्य अगर आप वर्टिब्रेट्स देखें, कुछ अगर अन्य तरीके के वर्टिब्रेट्स लाइक अपने लोगों को देखें या अन्य प्रकार के एनिमल्स को देखें, तो उनके कंपैरिजन में अगर आप बर्ड्स की बात करेंगे, पक्षियों की बात करेंगे, तो इनकी डाइवर्सिटी कम है। लेकिन एक समय में इनकी डाइवर्सिटी बहुत ज्यादा थी, इनका एक एज था। और ऐसा माना जाता है कि जो आज के हमारे पास में बर्ड्स है ना, पक्षी हैं, ये डायनासोर्स के क्या है, डायनासोर्स इनके क्या हैं, एंसेस्टर हैं, पूर्वज हैं। ये डायनासोर्स की ही प्रजाति के बने हुए हैं, ऐसा माना जाता है। क्योंकि इवोल्यूशन ऑफ लाइफ की जब आप बात करेंगे शुरुआत से, एक मैं बता रहा हूँ आप लोगों को, आप थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा इसको, और टाइम मिले तो जरूर देखिएगा। नेटफ्लिक्स के ऊपर एक जो है ना वेब सीरीज आई है अभी, ठीक है, उसी से रिलेटेड हमने कुछ यहाँ पर एक दो वीडियो शॉर्ट में डाली भी थी, फिर बाद में मैंने छोड़ दिया क्योंकि वो कॉपीराइट का कुछ क्लेम हो जाएगा, तो इसलिए मैंने हटा दिया। वो बहुत अच्छी है, लाइफ ऑन अर्थ, ठीक है, पूरी पृथ्वी पर जीवन की उत्पत्ति कैसे हुई उसके बारे में उसने ए टू जेड बताया, शुरू से लेकर के आखिर तक। अच्छा, कुछ चीजें वहां पर तो समझ में नहीं आएंगी आपको, वो आप बुक से समझ लीजिएगा। अगर आपने इवोल्यूशन ऑफ लाइफ पढ़ना है तो समझना है तो उसको देख डालो भाई साहब, इंटरेस्टिंग वे में, इंटरेस्टिंग म्यूजिक के वे में बहुत अच्छे से बताया, एक मिनट भी आपको जो है ना निगाह नहीं हटा पाएंगे। पूरी वेब सीरीज एक दिन में खत्म कर दोगे, आठ नौ पार्ट हैं उसके पूरे, आठ शायद नौ पार्ट हैं, देख लीजिएगा। पूरी पृथ्वी पर जीवन की उत्पत्ति किस तरीके से हुई, कैसे हुई, वो सब आपको समझ में आएगा। उन्होंने पृथ्वी के फॉर्मेशन से लेकर के, पृथ्वी पर जीवन की उत्पत्ति से शुरू से लेकर के मनुष्य तक की प्रजाति कैसे बनी उसके बारे में कुछ बताया, लेकिन ह्यूमन इवोल्यूशन कैसे हुआ वो उन्होंने वहां पर बहुत डिटेल में नहीं बताया। तो ह्यूमन इवोल्यूशन आप बुक से पढ़ लेना, वैसे तो बहुत सारा वीडियो बना होगा ह्यूमन इवोल्यूशन का, वहां से देख लेना। खैर, हम आते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ एवीज के बारे में, ठीक है। तो अदर वर्टिब्रेट्स जो होते हैं, इन animals other vertebrate animal group की अपेक्षा बर्ड्स कम डाइवर्सिटी को शो करते हैं। पहली बात, अब तक लिविंग बर्ड्स की लगभग 9000 स्पीसीज को खोजा गया है, ठीक, 9000 स्पीसीज को खोजा गया है, जिसमें टैक्सोनॉमी के अकॉर्डिंग 25 से 30 जो बर्ड्स होते हैं, ठीक है, 25 से 30 बर्ड्स के ऑर्डर को मान्यता प्राप्त हुई है अभी तक। टैक्सोनॉमी में केवल 25 से 30 जो पक्षी हैं उनके ऑर्डर को क्या किया गया है, यहाँ पर मान्यता दी गई है। वैसे तो 9000 स्पीसीज खोजी गई हैं, कुछ ऑर्डर बन भी गए हैं अलग से, उनको मान्यता देना बाकी है, ठीक है। खैर आगे देखिए लिखा हुआ है, एक साइंटिस्ट हैं वेटमोर, तो वेटमोर के अकॉर्डिंग ऑर्डर का नंबर 34 है, ठीक है, जिसमें 27 ऐसे ऑर्डर हैं, 34 हैं। वेटमोर के अकॉर्डिंग ऑर्डर का जो संख्या है वो कितना है, 34, और 25 से 30 जो है ना ऑर्डर को मान्यता दी गई, लेकिन वेटमोर एक साइंटिस्ट ने इनके अकॉर्डिंग 34 क्या है, ऑर्डर है, और इन्होंने बताया है कि 27 ऐसे ऑर्डर हैं जिनमें लिविंग बर्ड्स को रखा गया है, तथा 7 ऐसे ऑर्डर हैं जिनमें रखे गए जो बर्ड्स हैं वो एक्सटिंक्ट यानी विलुप्त हो चुके हैं, ठीक है, विलुप्त हो चुके हैं। तो करीबन करीबन 27 ऐसे ऑर्डर हैं जो लिविंग हैं, ठीक है। बाकी के जो बचे हुए ऑर्डर हैं, 7 ऐसे ऑर्डर हैं जिनमें आप देखेंगे एक्सटिंक्ट हो चुकी हैं प्रजातियां, ये है ही नहीं। जैसे डायनासोर्स भी इसी कैटेगरी में आता, डायनासोर रेप्टाइल्स ही था, लेकिन वो धीरे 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 जो है ना उसने अपने आप में एडेप्टेशन लाया और एडेप्टेशन ला करके वो उड़ने लगे। तो ये देखो भाई, लाइफ का जो प्रोसेस है ना वो किसी एक ही, हमारा कोई एक ही एंसेस्टर है, कोई एक एंसेस्टर से ही पूरा एवोल्यूशन हुआ है, और वो है प्रोटोसेल।
सबसे पहले बनने वाली कोशिका, और उसी कोशिका के द्वारा डिफरेंट टाइप की डाइवर्सिटी आपको आज की डेट में हमारे इस पृथ्वी पर देखने को मिलती है। अगर आप निगाह उठा करके देखें तो बहुत सारा डाइवर्सिटी है, बहुत सारे ऑर्गेनिज्म ऐसे हैं जिन्हें आप देखना पसंद नहीं करते, डरते हैं उनसे, लेकिन वो एक एग्जिस्ट करते हैं। और उनके अगर आप पूर्वजों को देखेंगे जाकर के ना, तो आपकी रूह कांप जाएगी, मतलब थोड़ा डर लगेगा कि यार अगर मैं मान लो, सोचो इस बात को, कल्पना करो कि अगर हम लोग जुरासिक एरा में डेवलप हुए होते, जुरासिक पीरियड में अगर अपन लोग होते तो उस समय हमारी तुम्हारी क्या वैल्यू होती। लेकिन वहाँ पर भी मैमल्स से एग्जिस्ट करते थे, वो ज़मीन के अंदर रहते थे, ठीक, और वहीं से वो हमारे पूर्वज ऐसे थे जिन्हों जिनके द्वारा हम लोग आज बैठे हुए हैं और इतना ज़्यादा इंटेलिजेंट और इतना ज़्यादा काम कर रहे हैं। खैर आगे देखिए लिखा हुआ है, वर्ग एवीज को मुख्यतः दो उपवर्गों यानी टू सब क्लासेस में डिवाइड किया गया है, जिन्हें क्रमशः आर्कियोर्निथीज और नियोर्निथीज के नाम से जानते हैं। आर्कियोर्निथीज और नियोर्निथीज, आर्कियोर्निथीज और नियोर्निथीज के नाम से जानते हैं। तो पहला हमारा सब क्लास कौन सा है बेटा, उपवर्ग कौन सा है? आर्कियोर्निथीज, ठीक है। आर्कियोर्निथीज क्या है इसकी खास बात, तो देखिए पहला पॉइंट यहां पर लिखा हुआ है, इस सब क्लास में उन बर्ड्स को रखा गया है जो जुरासिक पीरियड के एक्सटिंक्ट प्रिमिटिव लिजर्ड्स के सिमिलर बर्ड्स आते थे। तो जुरासिक पार्क अगर आप लोगों ने मूवी नहीं देखी, सर आज क्या आप हॉलीवुड की मूवी दिखा डालोगे? हाँ भैया, क्योंकि हमारे इंडिया में इस तरीके की मूवी तो बनती नहीं है, क्योंकि वो कॉन्सेप्टलेस होती हैं। साउथ वाले कुछ इसमें अव्वल नंबर पे आ रहे हैं, तो साउथर्न मूवी होती हैं, है ना। साउथ इंडिया में बहुत ज़्यादा जो बन रही है हमारी, है ना, बहुत उनका कॉन्सेप्ट होता है। अपने यहाँ पर एक समय में मूवी का क्रेज था, वो भी था रोमांस का। आज के डेट में वो भी खत्म हो गया है, क्योंकि रोमांस से हटके अब लोग चीज चीज़ें करने लगे हैं, तो रोमांस भी धीरे धीरे कहीं ना कहीं खत्म हो गया है ना। तो खैर चीज़ें ऐसा नहीं कि अपने यहाँ बनी नहीं है, बहुत सारी हिस्टोरिकल मूवी बनी है, वो अच्छी बात है, हिस्टोरिकल बनी, लेकिन कॉन्सेप्चुअल मूवी की हम बात करें तो वो नहीं है। कॉन्सेप्चुअल मूवी से हटके मूवी बनी हुई है, जिन्हें देख करके आपकी आस्था जागेगी। लेकिन अगर आप कहें कि आपको सीख पाएंगे तो नहीं, मैं भी आ, आ, कोई नास्तिक नहीं हूँ, आस्तिक पर्सन ही हूँ, लेकिन वो अपनी जगह है, लेकिन जानने की और सोचने की और समझने की क्षमता एक अलग जगह पे है, उसको अलग तरीके से देखें और इसको अलग तरीके से। मैं ये नहीं कहता कि भगवान नहीं है, मैं कहता बिल्कुल है, आप भी मानिए, ठीक है, लेकिन भगवान है तो वो अपनी जगह पे है, चीजें हैं वो अपनी जगह पे है, तो खोजना जरूरी है। भगवान ने हमको बुद्धि दी है यार, ईश्वर ने हमें बुद्धि दी है, और उस बुद्धि का प्रयोग हम करेंगे अच्छी जगह पे। खराब जगह करोगे तो भगवान भी रुष्ट होंगे आपसे और बुद्धि भी आपकी खराब होगी। समझ रहे हो मैं क्या कह रहा हूँ? खैर ज़्यादा मत समझो, आगे बढ़ते हैं।
जो थ्योरी है उस पर समझ लेते हैं। आगे देखिए लिखा हुआ इन सदस्यों में टीथ पाए जाते थे। तो जुरासिक पीरियड में जो एक्सटिंक्ट हमारे लिजर्ड्स के ही लिजर्ड्स यानी कि जो यहाँ पर रेंगने वाले जंतु थे, छिपकलियां थी, वो उड़ना सीख गई थी और उनकी प्रजाति के कुछ ऐसे, आप देखिएगा लाइफ ऑन अर्थ, इस बहुत इंपॉर्टेंट है, नेटफ्लिक्स के ऊपर बनी हुई है, आपको ये किसी साइट से भी मिल जाएगा, गूगल पे सर्च कर लीजिएगा, कुछ मूवी के साइट हैं वहां पर आप जाकर के देख लेना, वेगा मूवीज है अगर कुछ ऐसे है तो वहां से इनको लोड कर लेना और देखना जरूर, ठीक। तो इनमें टीथ क्या थे, पाए जाते थे। नेक्स्ट देखिए लिखा हुआ इन सदस्यों के पंखों यानी विंग्स के सिरों पर, ठीक है, पंखों के सिरों पर फोर लिम्स की तीन से तीन तीन पंजेदार, फोर लिम्ब की क्या होती थी बेटा, तीन तीन पंजेदार क्लॉड, यानी कि तीन तीन पंजेदार क्लॉड, पंजेदार मतलब क्लॉड जैसी उंगलियां, फिंगर्स दिखाई देती थी, ठीक है। तो क्लॉड लाइक फिंगर्स, तीन तीन पंजेदार उंगलियां दिखाई देती थी। नेक्स्ट पॉइंट देखिए लिखा हुआ है इन सदस्यों में, ठीक है, इन सदस्यों में लॉन्ग फेदर्स टेल पाई जाती थी, long feather like tail, long feather like tail पाई जाती थी तथा टेल अत्यधिक लंबी पाई जाती थी, बहुत ज्यादा लंबी पाई जाती थी। ये सदस्य भी आपको दिखाई पड़ेगा उसमें, ठीक है, पाई जाती थी क्योंकि इनकी टेल में तेरह से अधिक वर्टिब्री कशेरुकाएं पाई जाती थी। वर्टिब्रेट है, वर्टिब्रेट में कॉर्डेट है, कॉर्डेट है तो वर्टिब्रेट होगा, वर्टिब्रेट में वर्टिब्रल कॉलम पाई जाएगी और वर्टिब्रल कॉलम में आप देखेंगे इसका जो पोस्टीरियर रीजन है, पोस्टीरियर वर्टिब्रल कॉलम है, ठीक, मैंने स्केलेटन सिस्टम पढ़ाया हुआ है पूरा, ठीक है, विद डायग्राम। जो हमारा एक दूसरा चैनल है बच्चों एसएसआर नर्सिंग क्लासेस या एसआर नर्सिंग क्लासेस, वहां पर मैंने स्केलेटन सिस्टम को पढ़ा है। अगर आप लोगों ने नहीं पढ़ा है उस क्लास को तो जरूर पढ़ लो, ठीक है। मैं ये क्यों कह रहा हूं, क्योंकि वो जो क्लास है वो मैंने अलग तरीके की ही शूट की है, अभी तक मैंने इस तरीके की क्लास शूट नहीं करी है बेटा। मैंने आपको एक थ्योरिटिकल पोर्शन में इन सब चीज़ों के रूप में मैंने पढ़ाया है, चीज़ बताई है, लेकिन वहां पर हमने बहुत डिटेल में आपको जाकर के समझाया है। मैं लिंक यहाँ पर शेयर करे दे रहा हूँ, आप बाद में उस पर क्लिक करके जरूर देखना, ठीक है। देखिए मैंने लिंक भेज दिया यहाँ पर, आप लोगों के कमेंट बॉक्स में दिख रहा होगा, क्लिक करके जरूर जाना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना यार, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना, जिससे वहां पर बहुत सारी वीडियोस आने वाली हैं विद डायग्राम विद प्रैक्टिकल, ठीक है सर। विद प्रैक्टिकल यहाँ भी करा दीजिए, वहाँ नर्सिंग क्लासेस है तो वहाँ पर डिटेल में पढ़ाना रहता ना, तो वहाँ पर आप अच्छे से पढ़ पाएंगे, ठीक है। आपकी जो मैम है शिवानी मैम, वो भी वहाँ पर बहुत सारे सिस्टम लेकर के आ रही हैं, नई नई चीज़ें पढ़ा रही हैं जो आपके भविष्य में काफ़ी काम आ सकती हैं। और मैं भी वहाँ पर एनाटॉमी लेकर के चल रहा हूँ, तो फर्स्ट सेमेस्टर वाले आपका तो हो ही गया, लेकिन फिर भी नॉलेज लेकर लेने के लिए आप जा सकते हैं। खैर नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है, इन सदस्यों में पाइगोस्टाइल, पाइजिस्टाइल, पाइगोस्टाइल नहीं पाई जाती है, ठीक है, इनमें पाइगोस्टाइल नहीं पाई जाती है। इन सदस्यों में विंग्स लेस डेवलप होते हैं। विंग्स कैसे होते थे बेटा? लेस डेवलप होते थे। इन सदस्यों में कील एब्सेंट होती है। ठीक, कील क्या होता है? एक स्ट्रक्चर होता है जो इन सदस्यों में पाया जाता है। कील मतलब यहाँ पर सेंट्रल वाले जहां पर पंख होता है उसके नीचे अदर भाग में ये पाया जाता है। मैंने इस पर डिटेल वीडियो पढ़ाया हुआ है, एप्लीकेशन पे पढ़ा है। नेक्स्ट पॉइंट देखिए लिखा हुआ है, यहाँ पर मैं थ्योरी आपको दे रहा हूँ, कुछ खास बातें बता रहा हूँ, तो आप लेकर के चलते हैं। Ajay Singh ji, BSc first year का Zoology का क्लास कंप्लीट हो गया यार, तो बड़े लेट हो। एप्लीकेशन पे मैंने पढ़ा दिया और यहाँ पर भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने करा दिए हैं, इसीलिए मैं फर्स्ट सेमेस्टर नहीं लेके आ रहा हूँ, पूरा पढ़ा चुका हूँ। एप्लीकेशन के ऊपर, सॉरी यूट्यूब में ही प्लेलिस्ट में जाकर के देखो, ठीक है, प्लेलिस्ट में सारा वीडियो आपको मिल जाएगा। ठीक, मैंने ये जो लिंक था वो मैंने पिन कर दिया है। अरे यार क्या पिन करना था, क्या हो गया, खैर कोई बात नहीं, मैंने लिंक यहाँ पर पिन कर दिया है, ठीक है। तो स्केलेटन सिस्टम वाली वीडियो जरूर देख लेना आप लोग, और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लो, मैं देख रहा हूँ। आगे चलते हैं। नेक्स्ट वन देखिए लिखा हुआ, इन सदस्यों में non pneumatic bone, non pneumatic bone पाई जाती है, ठीक है, ये भी याद रखना। नेक्स्ट वन देखिए लिखा हुआ, इन सदस्यों को रेप्टाइल एवं एवीज के बीच की कनेक्टिंग लिंक माना जाता है। जो रेप्टाइल्स हैं, रेप्टाइल्स के बाद में ही क्या हुआ, बर्ड्स का फॉर्मेशन हुआ, बर्ड्स बने, पक्षी पंक्षी बने। तो यहाँ पर जो पक्षी बने हैं रेप्टाइल्स के बाद आए हैं ना, तो इसीलिए ये जो क्लास है, ये जो यहाँ पर सब क्लास आपकी रखी गई, सब क्लास आर्कियोर्निर्थीज, तो सब क्लास आर्कियोर्निर्थीज के अंदर जो सदस्य पाए जा रहे हैं वो बर्ड्स और रेप्टाइल्स के, एवीज और रेप्टाइल्स के बीच की कनेक्टिंग लिंक को शो करते हैं। जैसे यहां पर आप देखिए नाम से ही शो हो रहा है आर्कियोप्टेरिक्स, ठीक है, आर्कियोप्टेरिक्स लिथोग्राफिका, इसको लिजर्ड बर्ड के नाम से जाना जाता था। ये दौड़ने वाला पक्षी था, इसकी चोंच बड़ी लंबी थी। आप इस पे थोड़ा डालिएगा गूगल पे आ जाएगा। इसका फॉसिल हमें आज की डेट में मिला है। फॉसिल समझते हो, जीवाश्म, इस पर भी क्वेश्चन आ सकता है। तो जीवाश्म को मिला है जिसके आधार पर हमने इसका स्ट्रक्चर, इसकी संरचना बनाई है, ठीक है, कि ऐसा रहा होगा कल्पना से, ठीक है, उसके बॉडी लेवल को देख करके कि ऐसा भाई इस तरीके का स्ट्रक्चर रहा होगा, और वो काफी विशाल आ, मतलब बड़ा स्ट्रक्चर इसका बना आर्कियोप्टेरिक्स लिथोग्राफिका का, ठीक है। तो ये कभी कभी एक शॉर्ट क्वेश्चन एक नंबर का पूछा जाता है इसका आ, क्या जूलॉजिकल नेम, ठीक है, लिजर्ड बर्ड का। अच्छा देखिए इसमें कुछ खास बात भी है, मैं बता दूं, इसके फॉसिल्स को जर्मनी के ब्रेवी ब्रेवरिया, जर्मनी के ब्रेवरिया से 1861, बहुत पहले जर्मनी के ब्रेवरिया से 1861 में एंड्रिस वैगनर, एक साइंटिस्ट हैं एंड्रेस वैगनर के द्वारा प्राप्त किया गया था। ये खुदाई कर रहे थे उस समय, तो इन्होंने क्या किया था, इसको खोजा था। इस बात को भी याद रखना इंपॉर्टेंट है। समझ में आया इतना? चलो नेक्स्ट जो हमारी सब क्लास है दूसरी, वो कौन सी है? नियोर्निथीज, बहुत इंपॉर्टेंट है। और नियोर का जो मीनिंग लिया गया वो ग्रीक भाषा से नियोस से लिया गया। नियोस का मतलब होता है मॉडर्न और ऑर्निथीज कहने का मतलब होता है बर्ड्स। तो यहां पर नियोर्निथीज जो सब क्लास है इसमें मॉडर्न टाइप के जो थे बर्ड्स का डेवलपमेंट हुआ, बर्ड्स का फॉर्मेशन हुआ। ठीक, कैसे ये मॉडर्न बर्ड्स थे देख लेते हैं, आज की डेट में आपको देखने को मिल रहे हैं। देखिए लिखा हुआ है, इस सब क्लास के अंतर्गत पोस्ट जुरासिक पीरियड के लिविंग बर्ड्स, यानी कि जो पहले जुरासिक पीरियड के जो लिविंग बर्ड्स थे और एक्सटिंक्ट बर्ड्स जो विलुप्त हो गए हैं बर्ड्स, दोनों को रखा गया है। ठीक, इन सदस्यों में कुछ बर्ड्स को छोड़कर विंग्स वेल डेवलप पाए जाते हैं। कुछ ऐसे बर्ड्स हैं जिन्हें आप छोड़ दें तो उनके अंदर विंग्स आप देखेंगे वो वेल डेवलप फॉर्म में पाए जाते हैं। इन सदस्यों में bones pneumatic that means hollow प्रकार की होती है और न्यूमेटिक बोन होने के कारण ये आसानी से उड़ान भर सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट देखे लिखा हुआ है, इन सदस्यों में पाइगोस्टाइल पाई जाती है, इनमें पाई जाती है। दूसरी बात, इन सदस्यों में चोंच पाई जाती है, चोंच का निर्माण हो गया, तथा चोंच में टीथ नहीं पाए जाते हैं, ठीक है, एब्सेंट होते हैं, इस बात को याद रखना। नेक्स्ट देखिए लिखा हुआ है, इन सदस्यों में फोर लिम्स की फोर लिम्स की फिंगर फ्यूज हो जाती हैं या फ्यूज हो गई हैं तथा इनमें क्लॉज यानी कि नखर नहीं पाए जाते हैं। तो जो फोर लिम्ब मतलब जो पंख हैं, जो पंख थे उन पंख में फोर लिम्स एब्सेंट है पूरी तरीके से। अब वो सिर्फ और सिर्फ किसमें जो फिंगर है फ्यूज हो गई है टोटल, और यहाँ पर नाखून भी नहीं पाए जा रहे हैं, ठीक है, एब्सेंट हो गया है। नेक्स्ट पॉइंट देखिए लिखा हुआ है, इन सदस्यों की टेल छोटी व इनमें तेरह से कम कशेरुकाएं वर्टिब्री पाई जाती हैं। तो ये जो बर्ड्स हैं ये कोई आसमान से नहीं टपके, इन्होंने एडेप्टेशन किया है according to the according to the किसके आधार पर, अकॉर्डिंग टू द एटमॉस्फेरिक या क्लाइमेटिक चेंजेस। जो एटमॉस्फेयर में बदलाव आ रहे थे, जो वातावरण में चेंजेस आ रहे थे, उन चेंजेस के आधार पर जीने के लिए इनके पूर्वजों ने कुछ एडेप्टेशन किया, जिसके कारण ये एडेप्टेशन ऐसा नहीं कि आज ऐसा है तो कल कैसा हो गया, ऐसा नहीं है। ये एडेप्टेशन करोड़ों सालों तक चलता रहा, लाखों सालों तक चलता रहा, ठीक है, तब जाकर के कहीं एक नई स्पीसीज एग्जिस्ट करने वाली बन पाई जो उस पीरियड में रह सकती है। अगर भैया सोचने वाली बात है कि अगर डायनासोर्स के हमें क्या मिले, फॉसिल्स मिले, तभी तो हमें पता है कि डायनासोर्स रहा करते थे।
बिना फॉसिल्स के हम थोड़े ना जानते डायनासोर्स थे। आज इतनी ज्यादा मूवीज बन गई हैं डायनासोर्स के ऊपर, ये क्या फर्जी बन गए? नहीं, ये थे, ऐसा माना जाता नहीं है बल्कि है, क्योंकि इनके हमें फॉसिल्स मिले। आप सर्च करिएगा गूगल के ऊपर डायनासोर्स के फॉसिल्स, फॉसिल्स ऑफ डायनासोर्स, तो बहुत सारे फॉसिल्स आ जाएंगे, ठीक है, जो खुदाई के समय मिले। तो वो जानवर जो आज की डेट में बहुत बड़े बड़े हैं, वेल से, वेल के बराबर थे, वेल मछली के बराबर थे, वो यहाँ पर एग्जिस्ट करते थे, समझे, इस पृथ्वी पर। लेकिन इस पृथ्वी पर बदलती हुई दशाओं ने, वातावरणीय चेंजेस ने, बहुत सारी घटनाएं ऐसी हुई जो नहीं होनी चाहिए थी, उनके चलते इन स्पीसीज का खात्मा कर दिया, खत्म हो गई ये सारी स्पीसीज। और जो बची रही सही स्पीसीज थी, उन्होंने जीवन जीने के लिए, एडेप्टेशन करने के लिए धीरे धीरे अपने अंदर चेंजेस लाया। आगे बढ़ते हैं। आगे देखिए लिखा हुआ है, बहुत इंपॉर्टेंट है, सब क्लास नियोर्निथीज को चार सुपर ऑर्डर में डिवाइड किया गया। ये बात याद रखिएगा, चार सुपर ऑर्डर में क्या किया गया बेटा, डिवाइड किया गया है, जिसमें पहला ऑर्डर जो यहां पर है वो है ओडोंटोग्नैथी, ओडोंटोग्नैथी। दूसरा जो यहां पर ऑर्डर है पैलियोग्नैथी, जिसको रिटेटी के नाम से जानते हैं, रेटिटी के नाम से जानते हैं। तीसरा यहां पर है इम्पेनीज, ठीक है, और चौथा यहां पर है नियोग्नैथी। नियोग्नैथी इसको हम लोग क्रेनिएटी के नाम से भी जानते हैं, कैरिनेटी के नाम से जानते हैं, कैरिनेटी, सॉरी कैरिनेटी के नाम से भी इसको जाना जाता है, नियोग्नैथी या कैरिनेटी। देखिए नाम याद करने के पर्पज से मैंने यहाँ पर हिंदी में भी इसको लिख दिया, जिसे आप आसानी से इसको याद कर सकते हैं। चलिए पहला जो हमारा यहाँ पर है सुपर ऑर्डर ओडोंटोग्नैथी। अब जो ओडोंटोग्नैथी सुपर ऑर्डर है ये क्या कहता है, इसमें कुछ खास बातें हैं। देखिए क्या कह रहा है, ये कह रहा है कि इस सुपर ऑर्डर में पाए जाने वाले सदस्यों में पाइगोस्टाइल एब्सेंट होती है, पाइगोस्टाइल इसमें नहीं पाई जाती। पाइगोस्टाइल क्या होती है मैंने बताया हुआ है प्रीवियस लेक्चर में, जो हमने एप्लीकेशन पढ़ा है वहां पर देख लेना। अर्थात इनमें टेल जो होता है वो वर्टिब्रा सेपरेटेड होती है, टेल जो होती है इनमें टेल के अंदर जो वर्टिब्रा होती है वो सेपरेटेड फॉर्म में पाई जाती है। इन सदस्यों में उड़ने की क्षमता नहीं पाई जाती थी, ठीक है, तथा इनके स्टर्नम बोन में कील एब्सेंट। स्टर्नम बोन समझते हो कौन सी, ये सामने वाली डेगर बोन जिसको बोलते हैं, स्टर्नम बोन में, स्टर्नम बोन में कील, एक उभारनुमा संरचना कील अनुपस्थित होती थी, नहीं पाई जाती थी। नेक्स्ट देखिए लिखा हुआ है, इस सब ऑर्डर में मुख्यतः एक्सटिंक्ट बर्ड्स को रखा गया है, जो विलुप्त हो चुकी हैं पक्षी उनको यहां पर रखा गया है और उनके हमें फॉसिल्स मिले हैं तभी हमने ये बात करी, बिना फॉसिल्स के हम बात नहीं करते, ठीक है, फर्जी की दलीलें नहीं देते यहाँ पर।
हमारा संविधान में कानून जो है फर्जी की दलील नहीं देता। हाँ वो अलग बात है कि आप अलग से बना सकते हो कोई नया नियम, आ, मतलब झूठ बोलने के लिए कुछ गवाह आप बना सकते हैं, जैसा कि मूवियों में आपने बॉलीवुड की बहुत सारा देखा होगा, हॉलीवुड की भी देखा है बहुत सारा, ठीक है। तो हॉलीवुड में भी बहुत सारे ऐसी मूवी हैं जो जहाँ पर आपने देखी होंगी कि ऐसे ऐसे बना देते हैं, रियल लाइफ में भी ऐसा होता है, ठीक है। सबूतों और गवाहों को मद्देनजर रखते हुए ही कैदी को या मुजरिम को उम्र कैद या फांसी की सज़ा सुनाई जाती है। अब तो फांसी भेद हो गई है, नहीं चलती है। खैर, एक्सटिंक्ट बर्ड्स को यहाँ पर क्या किया गया, रखा गया। इस सब ऑर्डर में दो ऑर्डर को रखा गया था, ठीक है। पहला जो यहाँ पर ऑर्डर, मतलब दो ऑर्डर को रखा गया था, ये बात याद रखना, खत्म बात। ऑर्डर कौन कौन से थे उनकी इंपॉर्टेंस यहाँ पर नहीं है। तो यहाँ पर एक एग्जाम्पल आपको पढ़ना है जिसको आपको याद रखना है। एक बर्ड्स यहाँ पर है हेस्परोनिस। हेस्परोनिस जो हेस्परोनिस है ये विद टीथ, यानी कि हेस्परोनिस की जो पीक थी, जो चोंच थी, उसमें टीथ पाई जाती थे, टीथ पाए जाते थे, और ये आज की डेट में एक्सटिंक्ट हो चुके हैं, विलुप्त हो चुके हैं, नहीं है। इनके फॉसिल्स हमें मिले जिसके आधार पर हमने बात करी, ठीक है। दूसरा जो हमारा यहाँ पर सुपर ऑर्डर है, पहला सुपर ऑर्डर हो गया। अब हम दूसरे सुपर ऑर्डर की तरफ चलते हैं जिसको रिटेटी कहते हैं। तो दूसरा सुपर ऑर्डर है हमारा रिटेटी। ये फास्ट रनर थे, फास्ट रनर का मतलब भागने वाले पक्षी थे ये, ठीक है। या इसको हम लोग क्या बोल रहे हैं, पैलियोग्नैथी, पैलियोग्नैथी। फास्ट रनर क्यों कहा? फास्ट रनर का मतलब भागने वाले, जैसे शुतुरमुर्ग जानते हो, ऑस्ट्रिच है ना, वो यहीं पर आता है। पहला पॉइंट, इस सुपर ऑर्डर में बड़े आकार के पक्षी जिनमें तेज दौड़ने की क्षमता पाई जाती है, लेकिन इनमें उड़ने की क्षमता नहीं पाई जाती है, इनको क्या किया गया था, यहां पर रखा गया है, ठीक है। इन सदस्यों में विंग्स कम डेवलप होते हैं, विंग्स बहुत कम होते हैं, शुतुरमुर्ग देखा होगा आप लोगों ने बहुत सारी मूवियों में, ठीक है, विंग्स कम डेवलप होते हैं तथा या रियल में भी देखा होगा आपने चिड़ियाघर में, तथा इनके स्टर्नम बोन पर कील नहीं पाया जाता है, ठीक। तीसरा पॉइंट, इन सदस्यों में भी पाइगोस्टाइल एब्सेंट होती है, ठीक। इनमें बीक यानी चोंच पाई जाती है, ठीक है, जिनमें टीथ एब्सेंट होते हैं, इनकी चोंच में टीथ नहीं है, ये बात अच्छी है। इन सदस्यों में साउंड बॉक्स सेरिंग्स एब्सेंट होता है, ठीक है। तो जो लेरिंग्स, लेरिंग्स होता है हम लोगों में, सेरिंग्स होता है इनके अंदर, याद रखना बर्ड्स में सेरिंग्स होता है। तो यहां पर जो शुतुरमुर्ग है उसमें सेरिंग्स नहीं पाया जा रहा है, ठीक। नेक्स्ट, इन सदस्यों के मेल में कपुलेटरी ऑर्गन पाया जाता है, खास बात है। इन सदस्यों में यूरिनरी ब्लैडर पाया जाता है, अरे वाह, यूरिनरी ब्लैडर पाया जा रहा है, हाँ भैया इसमें पाया जाता है। और इस सुपर ऑर्डर को करीबन सात ऑर्डर में क्या किया गया बेटा, डिवाइड भी किया गया है। लेकिन आपको इसमें क्या याद रखना है, इसके एग्जाम्पल्स याद रखने हैं सुपर ऑर्डर के। तो पहला यहां पर है स्ट्रूथियो कैमेलस। स्ट्रूथियो कैमेलस, इसको हम लोग अफ्रीकन ऑस्ट्रिच या कैमल बर्ड के नाम से जानते हैं। कैमल बर्ड क्यों कहते हैं? ऊंट जैसा पक्षी क्यों कहा जाता है? क्योंकि ऊंट की भी लंबी गर्दन होती है और इसकी भी लंबी गर्दन होती है, ठीक है। और स्ट्रूथियो कैमेलियस नाम दिया गया, ये अफ्रीका में स्पेशली पाया जाता है, तो अफ्रीकन ऑस्ट्रिच के नाम से इसको जाना जाता है। जिसकी, अच्छा दूसरी बात क्या है, ये लार्जर, लार्जेस्ट लिविंग बर्ड है बेटा। ये कैसा है बेटा? लार्जेस्ट लिविंग बर्ड है, और इसकी जो हाइट होती है वो आठ फीट तक होती है। माय गॉड, आठ फीट। हाँ सोचो, जब ये बर्ड्स आठ फीट का हो सकता है तो क्या डायनासोर तीस तीस चालीस चालीस पचास पचास सौ सौ दो दो सौ फीट के नहीं होते होंगे? या होते होंगे, हैं भी। दूसरा आपको यहां पर एग्जांपल याद रखना है रिया अमेरिकाना, इसको साउथ अमेरिकन ऑस्ट्रिच के नाम से जाना जाता है। Rhea americana, South American ostrich कहते हैं, साउथ अमेरिका के भाग में ये पाया जाता है। तो नेक्स्ट हमारा है कॉसेरिकस, ये भी एक हमारा क्या है, बड़ा सा बढ़िया सा इस सब ऑर्डर का क्या है, सदस्य है, और ये स्पेशली ऑस्ट्रेलिया में मिलता है। फिर नेक्स्ट हमारा है टेरिक्स, इसको कीवी के नाम से जानते हैं। और नेक्स्ट हमारा है ड्रोमियस, ड्रोमियस, तो ड्रोमियस को हम लोग ईमू के नाम से जानते हैं, ठीक। तो ये कुछ खास यहाँ पर ऑर्गेनिज्म है, बर्ड्स हैं, जिनको आपको रट्टा मार लेना है, ठीक है। आ, मनीषा राजभर कह रही कोई हमें फांसी दे दो, नहीं समझ में आ रहा है सर। क्या नहीं समझ में आ रहा है बेटा, बताओ मनीषा, तुम्हारी हम प्रॉब्लम कोई पहले सुन लेते हैं, बाद में क्लास लेते हैं। M K S chemistry sir कह रहे हैं कि बहुत अच्छा समझा रहे हैं, चलो कुछ तो मिले। बताओ मनीष राजभर भैया, क्या नहीं समझ में आ रहा बेटा, क्यों फांसी मांग रहे हो यार, मरने की इतनी क्या जल्दी है, शादी वादी नहीं करना है क्या? ये पांचवें सेमेस्टर का क्लास है मीनू सिंह, और अगर आपके यहाँ पर आपके पेपर में ये है तो आपके लिए भी बेनिफिशियल है, ऐसा नहीं कि पांचवें सेमेस्टर वाले बच्चे पढ़ेंगे। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग और third super order, super order की बात करते हैं। तो तीसरा सुपर ऑर्डर, ऑर्डर हमारा कौन सा है, इम्पेनीज, ठीक है। पहला पॉइंट देखिए लिखा हुआ है, इस सुपर ऑर्डर में मुख्यतः एक्वाटिक एवं मैराइन बर्ड्स को रखा गया है, ठीक है। तो इम्पेनीज में आपको रट्टा मारना है कि इसमें एक्वाटिक और मैराइन बर्ड्स को रखा गया है, जलीय और जो समुद्र में रहने वाले, समुद्र में रहने वाले पक्षी नहीं, समुद्र तटीयों पर रहने वाले पक्षियों को रखा गया है, जो कि मुख्यतः मैराइन वाटर में पाए जाते हैं, ठीक है। दूसरी बात देखना है, इन सदस्यों में उड़ने की क्षमता नहीं पाई जाती है, ठीक है, इनमें किसी प्रकार की उड़ने की क्षमता नहीं पाई जाती है।
चलो अभिषेक गुप्ता जी बता रहे हैं मस्त समझ में आ रहा है, तो अब मुझे पढ़ाने का मजा भी आएगा। चलो थर्ड पॉइंट याद रखना बेटा इस सुपर ऑर्डर का, ठीक है, इम्पेनीज में इन सदस्यों के फोर लिम्स यानी जो अग्रपाद होते हैं वो फ्लिपर्स यानी चप्पुओं के रूप में रूपांतरित हो जाते हैं। अच्छा ऐसा क्यों हुआ, ऐसा एडेप्टेशन काहे हुआ? देखिए एडेप्टेशन कोई भी हो वो किसी कारणवश हुआ, और सबसे बड़ा कारण जो रहा है इस पृथ्वी पर एडेप्टेशन का, ठीक है, या इस पृथ्वी पर इवोल्यूशन का, वो रहा है फूड, भोजन। समझ रहे हो, खाने की जब किल्लत आने लगी ना, बहुत ज्यादा कमी हो गई खाने की, कुछ कारणवश, कारण क्या रहे होंगे, इस पृथ्वी पर बदलती हुई दशाएं, ठीक है, बदलता हुआ वातावरण, कुछ ऐसी घटनाएं हुई जैसे भूकंप आ गया, ठीक है, ज्वालामुखी फट गए, जिससे कई प्रजातियों की जो है ना एक्सटिंक्ट हो गए, कई प्रजाति मर गए, जिसकी वजह से खाने में भी कमी आई। जब खाने में कमी आएगी तो हमें खाने के लिए कहीं तो जाना पड़ेगा। तो कुछ सदस्यों ने क्या किया, जो पानी से पहले निकल के आए थे सदस्य, वो फिर से दोबारा पानी में जाने लगे, तो उनको मजा आने लगा कि हाँ मिलता है। तो भैया लाइफ ऑन अर्थ जरूर देखना, उसमें सारी चीजें, सारी घटनाएं दिखाएंगी, सबको समझ में आ जाएगा आपको। तो मैं ये जो भी पढ़ा रहा हूँ, ये जो भी पढ़ा रहा हूँ ये उसी से रिलेटेड है, उसी के बेसिस पर है, हालांकि आपके बुक में है, और उसी से रिलेटेड वहां पर आप, इनसे रिलेटेड वहां पर आप उसको आप, मनोरंजन के तरीके से देख सकते हैं, मनोरंजित रूप में देख सकते हैं, तो वो ज्यादा चीज समझ में आएगी, ठीक है, जो कि स्विमिंग में मदद करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट, इन सदस्यों में स्टर्नम में भी कील नहीं पाई जाती थी। अब एग्जाम्पल की बात करें तो पेंगुइन आप लोगों ने देखा होगा, इसको हम लोग टीनोडाइटस के नाम से जानते हैं, उसको सी बर्ड्स ऑफ एंटार्क्टिका, ठीक है, सी बर्ड्स ऑफ अंटार्कटिका के नाम से जाना जाता है। तो अंटार्कटिका का जो द्वीप है, महाद्वीप है, वहां पर ये स्पेशली मिलता है। कौन? टीनोडाइट, टीनोडाइट्स, पेंगुइन। ओके, मनीष राजभर कह रहे अरे यार तुम्हारे लिए इंग्लिश में थोड़े ना क्लास लेकर के आएंगे, आप इसको कन्वर्ट कर लेना, आप अंग्रेजी माध्यम वाले बच्चे हैं तो उसको कन्वर्ट कर लेना यार, ठीक है, और परेशान ना हो, भविष्य में कभी हम इंग्लिश की क्लास लेकर के आएंगे तो पूरा अलग से ही क्लास लेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हमारा कौन सा ऑर्डर है? सुपर ऑर्डर नियोग्नेथा, ठीक है, या इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, क्रिनेटी या क्रीनिया, जिसमें कील पाई जाती है। क्रिनेटी क्यों कहते हैं इसको, कैरिनेटी क्यों कहते हैं? कैरिनेटी इसलिए कहते हैं बेटा क्योंकि इसमें क्रीना पाया जाता है, कैरिना पाया जाता है। कैरिना कहने का मतलब कील यहाँ पर पाई जाएगी, यानी कि स्टर्नम जो बोन है, इस स्टर्नम बोन में कील यहाँ पर प्रेजेंट होगी, ठीक।
चलो देख लेते हैं। पहला पॉइंट लिखा हुआ है, इस सुपर ऑर्डर में उड़ने वाले मॉडर्न बर्ड्स को इंक्लूड किया गया है। जो उड़ने वाले आधुनिक प्रकार के जो हमारे आसपास क्षेत्र में आधुनिक प्रकार के जो पक्षी हैं, बर्ड्स हैं, उनको रखा गया है, ठीक है। आगे देखिए लिखा हुआ है, इन सदस्यों की चोंच में टीथ एब्सेंट होते हैं। तो यहाँ पर जो यहाँ पर जो यहाँ चोंच पाई जा रही है उसमें आ, क्या नहीं पाए जाते हैं, टीथ नहीं पाए जाते हैं, अर्थात यह दंत विहीन होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट, इन सदस्यों में विंग्स वेल डेवलप्ड होते हैं, विंग्स होते हैं वो वेल डेवलप्ड फॉर्म में पाए जा रहे हैं। इन सदस्यों में पाइगोस्टाइल पाई जाती है। इन सदस्यों में, इन सदस्यों के स्टर्नम बोन में कील पाई जाती है, जो जो नहीं थी वो, वो अब सब मिलने लगेंगी। इन सदस्यों में ऑयल ग्लैंड्स, ठीक है, जिससे इनकी जो स्किन है वो मॉइस्ट ना हो, थोड़ी सी लसलसी रहे, ठीक, या प्रीन ग्लैंड्स इसको हम लोग कहते हैं, टेल के बेस पर पाई जाती है। तो ऑयल ग्लैंड या प्रीन ग्लैंड जो इसकी पूंछ है उसके आधार पर प्रेजेंट रहती हैं, ठीक है। इन सदस्यों में साउंड प्रोड्यूसिंग ऑर्गन सिरिंक्स पाया जाता है, जिससे ये अच्छे अच्छे साउंड निकालते हैं। जैसे तोता को आप देखते हैं बोलते हुए तो सिरिंक्स के कारण ही बोल पाता है। हम लोग जो बोल रहे हैं वो लेरिंग्स के कारण बोल रहे हैं, ये लोग सिरिंक्स के कारण बोलते हैं, ठीक है। बात को याद रखना। इन सदस्यों में यूरिनरी ब्लैडर नहीं पाया जाता है, इनमें यूरिनरी ब्लैडर नहीं है। इससे पहले सदस्य आपने देखे थे था, यहाँ पर नहीं है, क्योंकि ये जो है अपने स्टूल के साथ में ही यूरिया का, यूरिक एसिड का, सॉरी यूरिक एसिड का एक्सक्रीशन कर देते हैं, हाईली टॉक्सिक, खतरनाक होता है। नेक्स्ट है यहाँ पर, इन सदस्यों में कपुलेटरी ऑर्गन नहीं पाया जाता है, ठीक। ऑस्ट्रिच में आप देख रहे थे पाया जाता है, यहाँ पर नहीं पाया जाता है, ठीक। अच्छा भैया, अब जो इसके बाद ये जो बात यहाँ पर लिखी है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद कर लेना। लिखा हुआ है सुपर ऑर्डर नियोग्नेथा या कैरिनेटी में अनेक ऑर्डर को रखा गया है, जिससे अध्ययन की सुविधा अनुसार इन्हें कम से कम छह होमोजीनस इकोलॉजिकल ग्रुप यानी समांगी पर्यावरणीय समूहों में रखा जा सकता है। तो होमोजीनस होमोजीनस इकोलॉजिकल ग्रुप कहने का मतलब क्या होता है, सिक्स टाइप के होमोजीनस इकोलॉजिकल ग्रुप हैं, जिसके आधार पर हम डिवाइड कर सकते हैं कि कुछ पक्षी कहां पर रहेंगे, कुछ कहां रहेंगे, कुछ कहां रहेंगे, कुछ कहां रहेंगे। तो छह ग्रुप हैं। पहला ग्रुप देखिए यहां पर दिया गया है वृक्षवासी पक्षी। वृक्षवासी पक्षी कहने का मतलब क्या होता है, जो पेड़ों पर रहते हैं, वहीं पर अपना आवास, वहीं पे खाना पीना, उड़ना, घोंसला बनाना, नेस्ट बनाना, वहीं पे अपने अंडे देना, बच्चों को पालना, उनका जीवन कहाँ पर है, केवल केवल वृक्षों पर है, जिसको हम लोग एर्बोलियल सॉरी एर्बोरियल बर्ड्स कहते हैं। फिर यहाँ पर दूसरा जो यहाँ पर जो समूह दिया गया है वो कौन सा, स्थलीय पक्षी, टेरेस्ट्रियल बर्ड्स, जो स्थल पर रहते हैं, ठीक। तीसरा यहाँ पर जो दिया गया है वो तैरने और डुबकी लगाने वाले पक्षी, मतलब स्विमिंग एंड डाइविंग बर्ड्स कहते हैं।
चौथा है तटवासी और जलग पक्षी, मतलब शोर बर्ड्स और वेडिंग बर्ड्स, ठीक है। शोर बर्ड्स मतलब तटवासी, तटों पर, जो समुद्र के किनारों पर आप देखेंगे वहां पर आपको स्पेशली ये पक्षी देखने को मिलेंगे। और जलग पक्षी मतलब वेडिंग मतलब जल के आसपास ही ये देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर देखे लिखा हुआ शिकारी पक्षी, जिसको बर्ड्स ऑफ प्रे के नाम से जाना जाता है। शिकारी पक्षी कहने का मतलब समझते हो, जैसे कि आ, कौन सा हो गया हमारा बाज, है ना, बाज जो है ये शिकारी पक्षी है। उल्लू, है ना, ये सब शिकारी पक्षी हैं, इनको याद रखना, ठीक है। आगे देखिए नेक्स्ट यहाँ पर हमारा लिखा हुआ है आकाशीय या वायवीय पक्षी, एरियल बर्ड्स। आकाशीय या वायवीय पक्षी, एरियल बर्ड्स। एरियल बर्ड्स क्या मतलब जो हवा में ऊंची ऊंची, चील की हम बात कर रहे हैं, बाज की बात कर रहे हैं, ऊंची ऊंची जगहों पर ये उड़ते हैं, काफी एरियल बर्ड्स के रूप में देखते हैं। कुछ एग्जाम्पल यहाँ पर है, जैसे एनस, इसको डक, जंगली बत्तख के नाम से जानते हैं, एनस इसको कहा जाता है। दूसरा यहाँ पर है सिग्नस, इसको स्वान यानी कि हंस के रूप से जाना जाता है। हेलेना, इसको हम लोग हमिंग बर्ड्स कहते हैं, humming bird, humming bird of Cuba, दुनिया की सबसे छोटी बर्ड्स यही है, इसको याद रखना, ये इंपॉर्टेंट है। दुनिया की सबसे छोटी बर्ड्स का नाम क्या है? हेलेना, ठीक है, हेलेना इसको सबसे छोटा बर्ड्स कहा जाता है, इसको हमिंग बर्ड के नाम से भी जानते हैं। तीसरी है स्विफ्ट, इसी के नाम पे एक आपने देखा है गाड़ी भी निकली है, स्विफ्ट डिजायर, स्विफ्ट ये, स्विफ्ट बुलाना, स्विफ्ट धमाका, है ना, तो स्विफ्ट जो है इसी के नाम पे रखा गया है। ये क्या है? फास्टेस्ट फ्लाइंग बर्ड्स है, और ये स्पेशली जापान में आपको मिलेगी स्विफ्ट, ठीक है, फास्टेस्ट फ्लाइंग बर्ड। और स्विफ्ट तेज भागती है, इसीलिए इसका नाम यहां पर रखा है स्विफ्ट। <laughs> पावो, प्रावो सॉरी पावो क्रिस्टेटस, इसको पिकॉक कहते हैं, मोर। नेक्स्ट हमारा है सिटकुला, इसको इंडियन पैरट के नाम से जाना जाता है। इसकी उम्र जो होती है वो करीबन 140 साल तक रहती है, ठीक है। पैजर डोमेस्टिकस, इसको हाउस स्पैरो के नाम से जाना जाता है, पैजर डोमेस्टिकस, ठीक, हाउस स्पैरो कहते हैं। नेक्स्ट है कोलंबा लिविया, इसको हम लोग पिजन के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट है कॉर्वस स्प्लेंडेंस, क्रो के नाम से, है ना, कौवा जिसको कहते हैं, कौवा। उसके बाद में हमारा है ब्यूबो ब्यूबो, इसको आउल कहते हैं, उल्लू। रेफस डाइडस डूडो के नाम से जाना जाता है, सेवनटीन सेंचुरी एक्सटिंक्ट बर्ड। जो रेफस डिडस है, डूडो जो है, ये बेटा सेवनटीन सेंचुरीज यानी सत्रहवीं शताब्दी का ये एक्सटिंक्ट बर्ड माना जाता है, रेफस डिडस, ठीक है। और है आपका नियोफ्रोन, जिसको हम लोग वल्चर के नाम से जानते हैं, नियोफ्रोन वल्चर, गिद्ध जिसे कहते हैं। नेक्स्ट हमारा ये एक्सटिंक्ट हो चुके हैं कुछ भागों में, ये एक्सटिंक्ट होने की कगार पे है, ये कगार हो, मतलब हो ही चुके हैं।
कोरियोटिस नाइग्रीसेप्स, कोरियोटिस नाइग्रीसेप्स ये राजस्थान का राजकीय पक्षी माना जाता है, ठीक है। जैसे हमारा इंडिया का जो नेशनल बर्ड्स जो हमारा है वो कौन सा है, मोर है। उसी तरीके से राजस्थान का जो बर्ड माना जाता है, स्पेशली राज्य की, एक राज्य का जो बर्ड है वो कौन सा है, गोदावन, ठीक है, गोदावन है, इसको याद रखना। इसका जूलॉजिकल नेम क्या है, कोरिटिस नाइग्रीसेप्स, कोरिटिस नाइग्रीसेप्स। ये बहुत ज़्यादा मात्रा में वहाँ पर है और तो बड़ा शुभ माना जाता है राजस्थान के क्षेत्र में, इसीलिए इसको वहाँ का राजकीय पक्षी कहा जाता है, ठीक। तो बेटा इस तरीके से आप लोगों ने सेकंड क्वेश्चन जो हमारा है क्लासिफिकेशन ऑफ क्लास एवीज, इसको पढ़ लिया। इससे पहले हम लोगों ने, आपको पता है क्या पढ़ा, जो क्वेश्चन था ये तो हमने पढ़ ही लिया। इसके पहले हम लोगों ने एक हमारा नया क्वेश्चन था, पहला क्वेश्चन जिसमें एम्फिऑक्सिस के बारे में पढ़ना था और एम्फिऑक्सिस के एनाटॉमी और मॉर्फोलॉजी के बारे में डिस्कस कर लिया। तो आई होप बच्चों आपको ये क्लास समझ में आई होगी, पसंद आई होगी। अगर आई है तो ज़्यादा से ज़्यादा भैया शेयर करो क्लास को, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लो, जिससे मैं जो भी वीडियो लेक्चर यहाँ पर अपलोड करूँगा वो सबसे पहले आप तक पहुँचता रहेगा। और ये जो हमारी मेहनत हम यहाँ पर कर रहे हैं ये रंग लाएगी आपके एग्जाम में नंबर आने के बाद में। तो आप लोग अपनी तैयारी भी करते चले साथ में, ठीक, तैयारी कर रहे हैं, अच्छे नंबर लेकर के आए तो हमारी मेहनत भी सफल होगी आपकी मेहनत के साथ में। अब वो है थोड़ा सा अलग बात कि हम थोड़ा सा लेट हो जाते हैं, लेकिन कोई बात नहीं, आते हैं तो फिर आग लगा देते हैं, है ना। तो इस तरीके से क्लास मिलती रहेंगी आप लोगों को और जल्द से जल्द मैं यह पेपर आपका ख़त्म कराऊंगा, ठीक है। तो आप लोग जुड़े रहें, पढ़ते रहें, क्लास को सब्सक्राइब कर लें। और इसका जो पीडीएफ है बच्चों वो मैं आपके टेलीग्राम ग्रुप में अपलोड कर दूंगा। और टेलीग्राम अगर आपने अभी तक अपने फ़ोन में लोड नहीं किया तो गूगल प्ले स्टोर से पहले लोड कर लो, फिर उसके बाद में यहाँ देखिए डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, उस पर क्लिक करोगे सीधे ज्वाइन कर जाओगे। नहीं तो वहाँ सर्च कर लेना, सर्च का ऑप्शन आता है sumit rana BSc classes डालना आ जाएगा, ठीक। तो आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद। बिल्कुल होंगे यार अभिषेक गुप्ता जी, 5th semester के लिए एमजेपीआर यूनिवर्सिटी के लिए तो भर भर के इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हम एमजेपीआर यूनिवर्सिटी का ही स्पेशली पढ़ा रहे हैं, ठीक है। दूसरा पेपर हमने स्टार्ट किया यहाँ पर, दूसरा पेपर इसीलिए स्टार्ट किया कि पहला पेपर हम आपके एप्लीकेशन पे पढ़ा चुके हैं और समय कम है, इसलिए समय बचाने के लिए दूसरा पेपर पढ़ना है, बिल्कुल काम करेगा। चलो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।